अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद Shahjad और आप देख रहे हो Shahjad Deewana ब्लॉग्स। तो बहुत से लोगों का कमेंट्स आया था कि Shahjad भाई आप Serbia चले गए हो तो थोड़ा वहाँ का भी रूम टूर कराओ कि रूम मिलता कैसा है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि लेबर रूम होता कैसा है Serbia में। आप लोगों को ऑलरेडी दिखा दे गया हूँ गल्फ़ कंट्री में कि जो रूम मिलता है वो वर्कर्स के लिए यानी लेबर के लिए वो कैसा है। अगर वीडियो नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट चेक कर लेना, वहाँ पर मौजूद है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। सबसे पहले बात करें ब्लॉक का, तो एक ब्लॉक्स में बारह रूम रहते हैं। जैसे कि आप ये ब्लॉक्स देख रहे हो तो ये पूरा टीन का बना हुआ है, ठीक है। और इसके अंदर कितना रूम है तो छः रूम है, ठीक है। उसके बाद बात करें जैसे ही हम एंट्री करेंगे तो आपका मिलेगा एक गैलरी, इसमें आपका शूज रखने के लिए स्टैंड दिया गया है। और अगर एंड में जाते हैं तो आपको एक साइड बाथरूम मिलेगा और एक साइड आपको नहाने का मिलेगा, यानी शावर लेने के लिए मिलेगा। तो ये चीज़ आप लोग देख लिए। अब रूम के बारे में बात करते हैं कि रूम में आपको क्या-क्या फैसिलिटी मिलती है, ठीक है। तो ये डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर क्या-क्या फैसिलिटी है और हर कंपनी का रूल अलग होता है। ये मत सोचना कि सब में यही सब सिस्टम रहता है, ठीक है। हर कंपनी का रूल अलग होता है। तो अब करता हूँ मैं बैक कैमरा ऑन और आपको एक एक चीज़ के बारे में बताना शुरू करता हूँ। तो बैक कैमरा ऑन करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी मेरे पुराने व्यूअर हैं वो इस वीडियो को अभी लाइक कर दें और जो नए व्यूअर हैं मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो ये जो रेड कलर का बटन दिया हुआ है इसको दबा करके सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा देना ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन के जरिए आपको मिल जाए। जैसे ही रूम में एंट्री करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का मिलेगा, ठीक है। देख लो, बेड, एक बेड, दो बेड, उसके बाद तीन और चार, और उसके बाद यहाँ पर एक दिया हुआ है टेबल। यहाँ पर आप बैठ करके अपना जो भी लिखना पढ़ना हो, ताश वगैरह खेलना हो, मैं तो ज़्यादा लैपटॉप यूज करता हूँ, यहाँ पर ये दिया गया है, ठीक है। और ये भी जो टेबल है वो चार है, तीन यहाँ पर है और एक ही यहाँ रखा हुआ है। चार आदमी के लिए चार कुर्सियाँ दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद बात करें अलमारी का, तो ये एक, एक अलमारी ये दिया हुआ है, दूसरा अलमारी ये है और दो वहाँ पर है, एक ये और एक ये, एक खुला हुआ है। तो ये जो अलमारी खुला हुआ है ये मेरा था, मैं ये पूरा लगेज पैक कर दिया हूँ इसलिए कि मेरा ट्रांसफ़र है, ठीक है। और ट्रांसफ़र का वीडियो आपको कल या परसों मिलेगा, उसके बारे में बताऊंगा कि भाई यहाँ पर आने के बाद कुछ प्रॉब्लम्स होता है जो कि फेस करना पड़ता है। ये जो सेक्शन दिया है इसमें मैं वही चीज़ रखता हूँ जिसको बार-बार उतारना पड़े और रखना पड़े, ठीक है। और यहाँ पर मैं अपना बैग रखता हूँ यहाँ पर मैं अपना बैग रखता हूँ और इसमें कुछ कपड़े भी हुक कर सकते हैं। और उसके बाद ऊपर ही जैसा एक नीचे भी दिया हुआ है कि इसमें भी आप कुछ सामान स्टोर कर सकते हो। बात करें अलमारी का फैसिलिटी का तो यही दिया हुआ है और इसके साथ आपको मिलेगा दो अलमारी का की और एक रूम का की मिलेगा आपको। तो आप लोग देख लिए कि भाई आपका जो सामान रहेगा वो कहाँ पर आप लोग रखेंगे। कुछ ये पेप्सी वगैरह है जो कि मेस में मिलता है, जिसको पीना होता है पीता है, नहीं तो ला करके स्टोर कर देता है। तो ये हो गया। बाद आपको एक डस्टबिन दिया हुआ है कि जितना भी कचरा हो रूम का इसी में डाल सकते हो, ठीक है। ये डेली क्लीन होता है, उसके बारे में भी बताऊंगा। फिलहाल ये, ये चीज़ आपको एक बता रहा हूँ, ये है गर्म हीटर, जो कि मैं गल्फ़ कंट्री में नहीं देखा था कि भाई हम लोगों के रूम में ऐसा मिले। देखो ये बहुत ही स्पेशल है, यानी कि इसको अगर हम चलाते हैं ना तो सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होता है। वही अगर एसी में गर्म हीटर दिया रहता है तो उसमें क्या होता है कि उसको ज़्यादा देर यूज करेंगे तो भाई नाक सूख जाता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, यानी ब्रीदिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। लेकिन ये अलग से दिए हैं जो कि बहुत अच्छा है, बहुत ही परफेक्ट है। इसके बाद आपको दो स्विच यहाँ पर इसलिए मिलेगा कि आप अपना लैपटॉप को कनेक्ट करके यहाँ आराम से चला सकते हो, ठीक है। तो दो स्विच यहाँ पर दिया है। और उससे इम्पोर्टेंट चीज़ और उससे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर भी दो स्विच मिला है। एक है नीचे वाले बेड पे जो आदमी सोएंगे उसका, और एक है ये जिस जो ऊपर बेड पर सोएंगे उनका। तो एक सिस्टम और यहाँ पर ये है कि भाई पिन ना, ये देखो पिन ये वाला लगता है, ये थोड़ा डिफरेंस टाइप का है। और इसको मैं बाई किया यहाँ का, जैसे सर्बियन दिनार चलता है कि रुपए चलता है नहीं मालूम है अभी, लेकिन सौ रुपये का मिला है यहाँ का, ठीक है। तो ये सौ रुपये का सिर्फ ये मेरे, मुझे थ्री ब्लॉक यहाँ का पैसे का मिला है, ठीक है। अभी करेंसी के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, इसीलिए क्लियर नहीं बता रहा कि भाई सर्बियन दिनार चलता है कि रुपए चलते हैं। उसके बाद जो लास्ट चीज़ है वो यहाँ पर दिया हुआ है हैंगर, यानी कि दो हुक है जो नीचे सोएंगे उनका और दो हुक है जो ऊपर सोएंगे उनका। तो इससे क्या होता है कि इससे क्या होगा कि भाई कभी लफड़ा होने वाली चांस नहीं रहता, इसलिए कि रूम में अगर परफेक्ट बंदे ना मिले तो लफड़ा हो सकता है। और एक बात आप लोगों को बता दूं कि जिस कंपनी में आपको लॉन्ड्री मिलता है, हाउस कीपिंग मिलता है, तो ये उनका काम रहता है कि ये चादर ले जाएंगे, धोकर लाएंगे, उसके बाद इसको अच्छे से तरीके से बिछा देंगे, ठीक है, और रूम वगैरह भी वही क्लीन करेंगे। लेकिन मैं गल्फ़ कंट्री में था तो वहाँ पर तो जो थे वो मेल थे, लेकिन यहाँ पर फीमेल वगैरह हैं, यानी सर्बियन जो है वो काम करते हैं, यानी कि आपका रूम क्लीन करेंगे और जो लेटरिन बाथरूम है वो सब क्लीन करती है, यानी हाउस कीपिंग में जो काम है वो लोग करती हैं, ठीक है। तो यही था मेरा रूम टूर Serbia का, यानी लेबर रूम भी आप बोल सकते हो। ऑलमोस्ट हर जगह ऐसे ही मिलता है, कहीं कहीं सिंगल मिल जाता है, कहीं कहीं डबल मिलता है, बस फ़र्क यही होता है। उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद जरूर आएगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। और हर बार की तरह कहना चाहता हूँ कि सुनो सबकी, करो अपने दिल की। मिलते हैं कौन है वीडियो के साथ। Take care.